इस वीडियो इस पॉंसरड बाई अपिस्टॉक्स जादा जानकरी के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहे हैं दोस्तो हमारी पृत्वी पर पानी ही पानी है और वो है समुद्र की शकल में लेकिन हम अपनी पृत्वी पर मौझूद हजारों स्कॉयर किलोमीटर के पानी को अभी तक किवल 5% से भी कम एरिया में एक्स्प्लोर कर सके हैं और इस 5% एक्स्प्लोरेशन में ही हमने इतने अमेजिंग एनिमल्स और हजाने ढून निकाले हैं और भी सोचिए बाकी के और भी एरिया को अगर हम एक्स्प्लोर करते रहेंगे तो हमें क्या-क्या हमारे समुद्रों से मिल सकता है और इसलिए पानी में कभी कभी ऐसी ऐसी अमेजिंग चीज़ें मिल जाती हैं कि हमारे साइन्टिस भी शौक डिले जाते हैं पानी में हुए कुछ इंक्रेडिबल डिस्कावरीज के बारे में कोलम्बियन खजाना पहले जब उड़नाले जहास नहीं बने थे तब हर देश के लोग एक से दूसरे देश जाने के लिए और हर देश की सेना जंग करने के लिए पानी के जहास का भी काफी जूस करती थी और लगभग 300 सार पहले ब्रिटिश और स्पैनिश शिप में भी कोलम्बिया के तट पर कई जंग हुई उनमें ब्रिटिश को ये जीत हासिल हुई और स्पेन का सैन होजे नाम का एक शिप पानी में डूब गया इस्पैन के लिए ये बहुत बड़ा नुकसान था क्योंकि इस शिप में सोना और दूसरी केमती जूइलरी भरी हुई थी साउथ अमेरिका से इन चीजों को लेकर ये शिप इस्पैन जा रहा था आज के हिसाब से इस ख़दाने की कीमत थी 17 बिलियन डॉलर्स यानि कि लगभग 120,000 करोड रुपए 2015 में कोलम्बियन्स ने इस शिप के मलबे को ढूल निकला एक्सपर्ट्स का मानना है कि अब तक ढूंडा गया ये सबसे कीमती पानी के जहाद का मलबा है पर सवाल ये उटता है कि अब इस ख़दाने का मालिक कौन होगा ये शिप तो स्पैनिश लोगों का है तो क्या उन्हें ये दे दिया जाएगा पर ये मिला कोलम्बिया के इससे वाले समुदर में है और इसे ढूंडा भी कोलम्बिया नहीं है तो इसलिए इसे कोलम्बिया को ही मिलना चाहिए लेक बैकाल लेक बैकाल रश्या के इलकुत्सक रीजन में मुझूद बेहट ठंडी लेक है ये लेक बड़ी बड़ी गाड़ियों को अपने अंदर कैद कर लेती है और कहीं नहीं जाने देती इसकी वज़े है इस लेक के पास से गुजरती हुई रोड्स सरदियों के मौसम में समझ में नहीं जाता कि रोड किधर है और लेक किधर और इसलिए कभी कभी ड्राइवर्स रोड से हट कर जम चुकी इस लेक पर ड्राइविंग करने लगते हैं और उनकी कार इसी में फ़स जाती है लेकिन शायद बर्फ की वज़े से ये कार्स इसमें नहीं फ़सती है इस लेक में आस्मा से एस्टरोइड भी गिर चुके हैं शायद इस लेक में कोई मैगनेटिक पावर है ये कोई ऐसी वैसी लेक नहीं है ये दुनिया की सबसे गहरी और सबसे पुरानी लेक मानी जाती है और दुनिया भर के फ्रेश सर्फेस वाटर का 22% इस लेक में ही मौजूद है ये 5000 फीट गहरी है इस लेक के पानी में अब तक 92 कार्स, 18 बोट्स, 65 स्नो मोबाइल्स, 2 मोटर साइकल्स, ट्रैक्टर्स, हेलिकॉप्टर्स यहां तक की एक प्लेन भी डूप चुका है वो भी केवल पिछले 15 सालों में लोकल लोग इसे अंडर वाटर सेमेट्री यानि पानी के नीचे बना कबरिस्तान भी कहते हैं और इसमें फसे वेहिकल्स को बाहर निकालना है गौवर्मेंट के लिए बहत जरूरी है क्योंकि एतनी बड़ी फ्लेश वाटर की ये लेक फ्यूल और केमिकल्स से पॉलिटेड हो जाएगी तो यह हमारे इन्वाइर्मेंट के लिए काफी खराब होगा पर क्यों इसमें ये वेहिकल्स क्यों फस गए इस कॉश्चन का सही जवाब आच तर नहीं मिल सका है ये 10 फिट लंबा काफी बड़ा राइनो था जो देखने में भी काफी भैनक लगता होगा और ये आज पाये जाने वाले राइनोस का पूल वज रहा होगा पर समुद्र के अंदर ये राइनो कैसे पहुचा यूक्रेन के शहर ओडेसा के पास ब्लैक सी में इस फॉसिल की खोड़ जोई है इसके अलवाई यहाँ पर समुद्र के नीचे लकडी में बनी बिल्डिंग्स भी मिली है जो इस बात का सबूत है कि पहले यहाँ सूखी जमीन थी पर हजारों सार पहले एक बयानक बार रही थी समुद्री खजाना स्पैनिश पानी के जहाँ के खजाने को मिलने से पहले नुस्ट्रा सेनोरा डेयर टोका सबसे कीमती समुद्री खजाना था जिसे 1985 में ढूदा गया था इसे एडवेंचरस मिल फिशर ने ढूदा था और सालों तक ढूदने जाने के बाद ये खजाना मिल पाया था हर गोता खोर का ये कही न कहीं ड्रीम होता है कि पानी के अंदर वो किसी खजाने को ढूद निकले और जब मिल फिशर का ये ड्रीम पूरा हुआ तो वो बेहद अमीर हो गये स्पेन का एक पानी के जहाज एक तुफान में फसकर 1622 में डूब गया था इसमें 40 टम से जादा खजाना था जिसमें सोना चांदी और दूसरे कीमती पत्थर थे इसे डूदने जाने के बाद से वहाँ से 450 मिलियन डॉलर्स यानि लगबख 31 सो करोड रुपे का खजाना निकाला जा चुका है लेकिन ये खजाना पूरा नहीं मिला है क्योंकि शिप टूट का डूबा था तो ज़्यादतर खजाना अब भी समुद्र में कहीं छिपा हुआ है और इसलिए अब भी लोग इसे ढून रहे है मैकसिकन कैथेडरल कभी-कभी बाड आने से या सी लेवल के बढ़ जाने से शहर के शहर पानी में डूब जाते हैं और उस पानी को सूखने में सदियां भी लग सकती हैं ऐसा ही हुआ मैकसिको के एक कैथेडरल के साथ ये कैथेडरल पचास साल पहले गाइब हो गया था 500 साल पुरा ने ये कैथेडरल स्पैनिश लोगों के दोरा सोल्वी सदी में बनाय गया था और इसका नाम था टेंपल ओफ सैंटियेगो 48 फिट उचा ये कैथेडरल तब डूग गया जब इसके पास 1960 में एक बांध बना दिया गया और फिर सूखा पड़ने के बाद ये कैथेडरल पानी से बाहर दिखने लगा अब यहाँ पर टूरिस्ट इसे देखने के लिए आते हैं और लोकल बोर्ट्स के थेडरल उन्हें इस कैथेडरल के काफी पास तक लाया जाता है कुछ शिप्स पानी में जादा नहीं डूपते बलकि उस सर्फेस से दिखाई देते रहते हैं ऐसा ही हुआ स्वीब स्टेक्स के साथ ये कैनेडा के उंटेरियो शहर के पास कोईला लेकर जा रहा था तभी ये 1885 में डूप गया इसे किसी तरह रेस्क्यू करके किनारे तक लाया गया पर इसे परफेक्टली बनाया नहीं जा सका अब ये पॉपुलर टूरिस्ट अट्रेक्शन बन चुका है और यहां बहुत से विजिटर्स इस जहास के मलबे को देखने के लिए आते हैं वही कुछ टूरिस्ट तो अंदर गोता लगा कर इसे करीब से भी देखते हैं कुछ सालों पहले तक तो डाइवर्स को बोट के अंदर जाकर एक्स्प्लोर करने की भी ज्यादत थी लेकिन अब इस पर बैन लग चुका है क्योंकि डाइवर्स के सास लेने से जो हवा निकलती थी वो इस जहास को डैमेज कर रही थी और अब इस जहास को फ्यूचर की जनरेशन के लिए प्रिजर्व कर लिया गया है असेस बैरोन गौच आस्ट्रो हंगेरियन 300 फीट लंबा ये आस्ट्रो हंगेरियन शिप 1908 में बनाया गया था 1914 में वर्ल्ड वार वन होने के बाद इसे मिलेटरी के लिए यूज किया जाने लगा लेकिन 13 अगस 1914 को ही ये शिप ढूग गया क्योंकि इसका कैप्टर्ण सो गया था और फर्स्ट आफिसर इंचार्ड था लेकिन उसकी लापरवाही से ये शिप अपना डायरेक्शन बदल कर आगे बढ़ दिया और उस जगे पर आस्ट्रो हंगरियन आर्मी ने दुश्मन देशों के शिप्स के लिए माइन्स लगाई थी और उन्ही माइन्स की चपेंट में आकर ये शिप साथ मिनट के अंदर ही डूग गया 1958 में इसका मलवा ढूटा गया पानी में मिला शहर ग्रीस के दक्षिर में किनारे के पास 13 फीट नीचे दुनिया के सबसे फेमस और सबसे पुनाने पानी में डूवे टाउंस में से एक है इसे 5000 साल पुनाना मना जाता है लेकिन इसका नाम हम इंसान अभी तक नहीं जा सके आर्केलोजिस्ट के मताबिक ये पहले एक बड़ा और अमीर टाउन था लेकिन अर्थ कोयक आने की वज़े से ये पानी में डूब गया पर ये शहर अब भी वेल प्रिजर्ड है ये काफी अच्छे से डिजाइन किया गया है इसका ले आउट आज कल के बड़े शहरों से भी अच्छा है इसमें क्लियर रोड से साथ ही दो-दो मंजिल के घर हैं इन घरों में पहले गार्डन्स भी थे और उनमें उस टाइम के पाइप सिस्टम्स के थो पानी भी आता था यहां और भी मिट्टी के बरतन और स्टेचूस भी मिले हैं जिससे यह पता चलता है कि यह पहले एक बड़ा शहर रहा होगा यह एंशेंट मिनोवन सिविलाइजेशन के शहर है पर यह एक गेस है लेकिन एक बात कंफर्म है जिसने भी इस शहर को बनाया था उसने अपने टाइम के दूसरे सिविलाइजेशन से सैक्रों साल आगे की सोच कर इस शहर को बनाया था दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे फ्लिप कार्ट का 500 रुपे का वाउचर आप फ्री में पासकते हैं अप स्टॉक्स एक शांदार स्टॉक मार्केट इन्वेस्टिंग अप है जिसके तुरू आप घर बैठे एक पेपर लेस्ट डिमेट अकाउंट फ्री में ओपन कर सकते हैं आपको अपना पैन कार्ड लिंक करना है और आपका अकाउंट क्रिएट हो गया वहीं पर कोड अप स्टॉक्स 500 डालते ही 200 रुपीज का एक फ्लिप कार्ट वाउचर आपको मिलेगा इसके अलावा वीदिन अवीक फ्रस्ट ट्रेड करते ही 300 रुपीज का एक और वाउचर और कहीं भी ट्रेडिंग करने के लिए आपको कम से कम 500 रुपीज देने ही पड़ते ही लेकिन आप स्टॉक्स ये तो आपको 500 रुपीज के फ्लिप कार्ट वाउचर अपनी दर्फ से दे रहा है इसके अलावा आपको इसमें 28,000 के फ्री बेनिफिट भी मिलेंगे जैसे और स्टॉक्स और टवेगो जैसी स्टॉक मार्केट सरग से आपको बिल्कुल फ्री में मिलेंगे तो अगर आप अकाउंट खुलना चाहते हैं तो लिंक इस इन दर डिस्क्रिप्शन अभी इन्वेस्टिंग स्टार्ट कीजिए ये बहुत ही फाइदेमन चीज है अब स्टॉक जेसन डिकर टेलर ने डिजाइन किया है ये एक मरीन एक्सपर्ट और डाइवर है उन्होंने अपना करियर पानी के नीचे काम करते हुए बिताया है टेलर ने 300 स्कल्प्चर बना कर एटलांटी कोशियन में एक साथ लगाई ताकि क्लामेट चेंज के प्रतीर दुनिया का ध 200 से जदा स्टेचूस को एक सर्किल के शेप में भी अरेंज करके एक जगे पर लगाया गया है और इसे इस तरह से बनाया गया है कि यहां पर समुद्री जानवर आकर रह सकें खासकर इन मूर्तियों से कोरल रीफ बन सकें टेलर का कहना है कि इंसानों की ये मूर्तिया इस ब पिक्स पर नॉलेशफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीचे मिलते हैं अगली वीडियो में तक तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल लगिए